हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Sudhir tutorial में। दोस्तों, आज हम लोग संस्कृत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, संस्कृत में जो सप्ताह के दिन है उनके नाम तथा महीनों के नाम आज हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ से क्वेश्चन सीटेट में, यूपी टेट में क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक लोगों में इसको शेयर करिए। तो चलिए, मंडे यानी आपका सोमवार। सोमवार को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो इंदुवासरा कहते हैं। क्या कहते हैं? इंदुवासरा। इंदु मतलब क्या होता है? चंद्रमा होता है। और सोमवार आपका जो है वो उसका नाम क्या है? इंदुवासरा। संस्कृत में इंदुवासरा कहते हैं मंडे को, सोमवार को। दूसरा है ट्यूसडे यानी मंगलवार। मंगलवार को संस्कृत में क्या कहते हैं? भौमवासरा कहते हैं। क्या कहते हैं? भौमवासरा कहते हैं। अगला आता है वेडनेसडे, बुधवार। इसको संस्कृत में क्या कहते हैं? तो सौम्यवासरा कहते हैं। क्या कहते हैं? सौम्यवासरा। यहाँ लोग कंफ्यूज होते हैं, जो सोमवार को सौम्यवासरा लोग लगा देते हैं, लेकिन ये बुधवार को सौम्यवासरा संस्कृत में कहा जाता है, क्योंकि बुध जो देवता होते हैं वो सुंदरता के देवता माने गए हैं। इनको कहा गया है ब्यूटी गॉड कहा गया है, यानी सुंदरता के देवता कौन होते हैं? बुध। तो इसीलिए सौम्यवासरा जो है बुधवार का नाम है। सौम्यवासरा किसको कहते हैं? बुधवार को। अगला है थर्सडे। थर्सडे यानी जो आपका बृहस्पतिवार है उसको संस्कृत में कहते हैं गुरुवासरा। क्या कहते हैं? गुरुवासरा। अगला है फ्राइडे। फ्राइडे यानी आपका शुक्रवार। शुक्रवार को संस्कृत में शुक्रवासरा कहते हैं। क्या कहते हैं? शुक्रवासरा कहते हैं। नेक्स्ट है सैटरडे। सैटरडे मतलब शनिवार, और शनिवार को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो शनिवासरा कहते हैं। क्या कहते हैं? शनिवासरा कहते हैं। संडे यानी रविवार। रविवार को आप क्या कहेंगे? तो भानुवासरा कहेंगे। भानु मतलब सूर्य होता है और सूर्य संडे, सूर्य आप जैसे देख रहे हैं सूर्य किसको कहते हैं? भानु को कहते हैं। और संडे यानी रविवार, तो रविवार यानी रवि भी सूर्य का पर्यायवाची है, तो भानुवासरा। ऐसे आप याद रख सकते हैं कि रविवार और रवि यानी सूर्य, सूर्य का एक पर्यायवाची भानु होता है, तो भानुवासरा संडे को कहते हैं यानी रविवार को कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं संस्कृत में महीनों के नाम। ठीक, जो संस्कृत का पहला महीना होता है वो होता है चैत। तो चैता जो है वो संस्कृत का पहला महीना है और हिंदी में वो आपका मार्च अप्रैल में पड़ता है। और आपको बता देते हैं जो संस्कृत के महीने होते हैं उसमें दो पक्ष होते हैं, एक आपका शुक्ल पक्ष होता है, दूसरा होता है कृष्ण पक्ष। पंद्रह पंद्रह दिन के पक्ष होते हैं, तो दो पक्ष होते हैं। तो चैत्र जो आपका पड़ेगा वो मार्च अप्रैल में पड़ता है, यानी आधा आपका मार्च लेके और अप्रैल दोनों मिला के आपका क्या पड़ता है? चैत्र पड़ता है। दूसरा महीना है संस्कृत का वैशाख।
वैशाखा, अब इसमें आपका अप्रैल और मई में ये पड़ता है वैशाख। और तीसरा महीना है ज्येष्ठ। ज्येष्ठ यानी मई जून, मई यानी आधे मई के बाद और आधे जून तक जो है आपका वो ज्येष्ठ पड़ता है। अगला जो महीना है वो है आपका आषाढ़। तो आषाढ़ जो है ये आपका जून जुलाई में पड़ता है। कब पड़ता है? जून जुलाई में, आधा जून आधा जुलाई। अगला है श्रावणा, सावन का महीना, और ये आपका कब पड़ता है? जुलाई अगस्त, आधे जुलाई और आधे अगस्त में पड़ता है। अगला है भाद्रपदा, जो नेक्स्ट महीना संस्कृत का वो है भाद्रपदा, और ये आपका अगस्त सितंबर में पड़ता है। अश्विनी अगला है, अश्विनी आपका कब पड़ता है? तो सितंबर और अक्टूबर में पड़ता है। संस्कृत का जो अगला महीना आपका अश्विन के बाद आएगा वो आपका आएगा कार्तिका, और कार्तिका जो महीना है वो अक्टूबर और नवंबर में पड़ता है, यानी आधा अक्टूबर आपका और आधा नवंबर। अगला महीना है मार्ग शीर्षा। कौन सा महीना है? मार्ग शीर्षा, और ये आपका नवंबर दिसंबर में पड़ता है। इसके बाद आएगा पौषा, जिसको पूस कहा जाता है, ये आपका दिसंबर जनवरी में पड़ता है। और अगला है माघा, माघ यानी आपका जनवरी फरवरी, जनवरी फरवरी में पड़ेगा ये माघा। और अंतिम महीना जो होता है संस्कृत का वो होता है फाल्गुना। फाल्गुना आपका कब पड़ता है? यानी फागुन, फागुन आपका फरवरी और मार्च में पड़ता है। तो ये हैं दोस्तों संस्कृत के महीने। और आपको बता देते हैं जो पांचांग है, जिससे जिस पांचांग जितने भी हैं वो संस्कृत के महीनों पर ही आधारित हैं, पांचांग जितने हैं, तो याद रखेंगे इन महीनों को। और ये जो आपको दिन बताए गए, आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक लोगों में इसको शेयर करिए। धन्यवाद।